आज साल का आखरी सोरे ग्रहन दिल्ली समेत कई शेहरों में दिखेगा अदबुत नजारा लाखों लगाएंगे आस्था की डुपकी आज एक विशे के बारें बात करना चाहरे हैं वो प्रभु का संकेत है परन्तु आज अगर हम उसे समझेंगे तो शायद हम प्रभु को जान जाएंगे तो इस वीडियो को देखें और जाने और पेचाने कि प्रभु हमसे किस तरह से और क्या समझा चाता है तो सब्सक्राइब करना लाइक करना और पूरा देखना आज साल का आखरी सूरे ग्रहन दिल्ली समेट कई शहरों में दिखेगा अदबुत नजारा लाखों लगाएंगे आस्था की डुपकी आखरी सूरे ग्रहन चार बचकर 19 वक्त ये वो वक्त जिसका इंतजार हो रहा था अमरत सर में सबसे पहले सूरे ग्रहन जो है भारत में दिखेगा भारत में ये साल का आखरी सूरे ग्रहन है जिसका योग आप समझेए करीब 32 सो सालों में ऐसा योग नहीं बना है और आज वो योग जब भारत में साल का आखरी सूर्य ग्रहन दिखना शुरू हो गया है अब रख सब्सक्राइब कोई देर में जैसे तस्मीरे आपके सामने रखेंगे लेकिन देखिए ये तैयारे हम ये साथ साथ हम आपको दिखा रहे हैं तो देखा मेरे भाईवेनों आज एक ग्रहन है जिसे हम अगर आत्मिक तरीके से बोले और वेज्ञानिक तरीके से बोले तो एक चक्र है और आज एक सूरी के उपर एक काले सी छाया है परंतु इस छाया को अगर हम अपनी व्याख्या करें तो हो सकता है कि मैं कुछ और बोलूँगा उसी प्रकार पुरी दुनिया उसकी कहीं कहीं व्याथ्या कर लिये प्रंदु सच्चाई क्या है वो परमिश्वर की क्रिया है वो परमिश्वर का कियावा काम है जिससे समझें तो विज्ञानिक रूप से श्रिप एक सूर्य है और सूर्य के आसपास प्रत्वी है और प्रत्वी के आसपास जो है चंद्रमा एक समय आता है जिस तरह से घड़ी क स्वी एक बार बारा हो जाती है उसी प्रकार एक साथ वो तीनो एक लेयर में हो जाते हैं और उस लेयर में होने में उन्हें सालों लग जाते हैं परन्तु उसको हम यह नाम दे दे कर कि इससे हमारे जीवन में फर्क पड़ेगा इससे हमारे हमारे घ्रन लग जाएगा अगर हम भार चले गए मंदिर मस्जीद बंध हो गए हर एक काम बंध हो गाए हर एक चीज बंध करके आज लोगों को भरमा जा रहा है और भरमा में कौना आते हैं जो कच्चे कान के जो नहीं जानते जो मासूम है जो अज्ञान है अज्ञानता के कारण वो ना जाने कहां पहाड़ों पर चड़ रहे हैं और कोई नदियों में कूद्रा है कोई अपने तन के कपल उतार कर कोई घर में बंद करके अपना आपको बेठा है और कोई अपने ही घ दिखारण नए-णे नियम बनागए चुका हैं मेरे भाइवे नो यह सब चीजे कि चीज मार्त चीजे कि इसकी व्याख्या कोई नहीं कर सकता और चन्द्रमा अक्टा टार कि व्याख्या कोई नहीं कर सकता प्रंतु एक प्रकृत से रुष एक प्रकृत कि aç वब मारी व्यक्यार की गई हम अपनी अपनी राय दे रहें और लोग को ढरा रहें यह ग्रंड केवल इंडिया में नहीं यह पूरी पूरी काइनात में पुरा वर्ल्ड में और यह सब कुछ इश्वर की मर्जी है और यह मैं समयना हमारे बढलके चीफ ह theo अभरि घर में जाले पड़निने कि अधिन उसे हमें साप करने की शिक्षा तरह से और अपनी चाल चल रहा हमें इसके साथ चलना है जिस तरह से हमें समझाता है आकाश के पश्रेयों को देखो वह ना वो कोई कोई सरद नहीं देखते इपनी को सीमा नहीं। बादल को कोई नाप नहीं सकता। और उसी प्रकार सूर्य को और चंद्रमा को प्रत्वी को कोई अपने साफसे चला नहीं सकता । इस शिर्च को क्यों। प्रभु परमिश्वर ने ये काइनात बनाई ये वो उसकी संरचना करता है वो उससे बदलता भी है वो उससे बिगाडने का वेदिकार रखता है परन्तु हमें इन चीजों से दूर रहना है कोई भी हो हिंडू मुस्लिम सिखिसाई हर एक भाई बेनों को मैं यही बताना चाह है इन बातों में ना आए क्योंकि इन बातों से आप अपने परिवार की जिम्हेदारियों से दूर हट जाएंगे आप शेतान की बातों में आजाएंगे आप अपने परिवार का बूरा कर लेंगे हो सकता है उधारन के तोर पर में अपने बच्चों को नदी में ले जाओं और हम यह सोचे कि हमारे पाप दूल जाएंगे और हम पर एक धन दुलत की वर्षा हो जाएगी परंतु बच्चे से मिष्टेक हो गई आप की driving में मिष्टेक हो गई सामने लेकी driving में मिष्टेक हो गई कुछ घटना हो गई कि उसका परिणाम के वो उसके वज़े से हुआ है क्यों है पर यह सिच चलना चलना सिखाने हमारी चाल हमें बताई एंसी प्रकार चलना इस्वर को हम करना है करन से वचन लुट आफ ही दिन सब कि कौन शेतान की बात सुनता है कौन शेतान को नहीं जानता है हम क्यों भठके हुए हैं यही हम में कमी है कि आज हम सबसे पीछे हो जाते हैं हम किसी के कहना सुनते हैं हम क्यों ना पढ़ें क्यों ना जाने क्यों रिसर्च करें कि यह सब चीजे क्या है विज्ञान क्या कह रह सकते हैं हमारा हाट टांसपर कराते हैं हम अपने ब्रेन का ओपरेशन कराते हैं विज्ञान के द्वारा क्योंकि विज्ञान इश्वर ने बना है परन्तु विज्ञान पढ़ने वालों को यह समझ इश्वर देता है तो हम उस समझ से चले कि अगर हम प्लेन में बेठे तो उस रखनी है और हमें अपनाव को बदलना ये इश्वर की सिक्षा है प्रभु येश्व मसी की जय हो और आप सब सुरक्षित हो करके बजस्वर करना दते है और हैं और हमेह साथ की जय है और हमेह सुरक्षित हो जय हो जद्वर को अज़ हैं और हमेह से लिए।